असलाम अलेकुम दोस्तों उमीद है आप सब अल्लापाक के करम और उसके फदल से बहरियत होंगे मेरी आज की ये वीडियो उन सब परदेशी बाईयों के लिए है जो के रोजगार के सिलसला में या फिर वैसे सौदी अरब में मुकीम है और वो ये जानना चाहते हैं कि उनकी चुटी जवादाद की तरफ से लग गई है या फिर नहीं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें ठाके हर नई अपलोड होने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक दो साल से जवादाद ने ये टोटल सिस्टम चेंज कर दिया हुआ है और ज्यादा तर मालूमात अब हम को अप्शर पे मिल जाती हैं लेकिन अगर आप एक्जिट या फिर रिएंट्री वीडा के बारे में जाना चाहते हैं तो अप्शर पे आपको इसके बारे में कोई भी मालूमात नहीं मिलेंगी सिंपली आपने गुगल क्रूब में जाना है और लिखना है वीजा वैलिडिटी ठीक है तो आपके सामने काफी ज़्यादा लिंक्स ओपन हो जाएंगे आपने मुकीम वीजा वैलिडिटी में जाना है अपना इकामा नमबर टाइप करें उसके बाद डेट आफ बर्थ आपने अपने लिखनी है ठीक है जी और आपने एंटर कर देना है तो चलिए चलते हैं लैपटाप की तरफ या फिर अगर आप अपने सेल फून से ये चेक करना चाहते हैं दोनों तरीकों से इंशाल्ला मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे पहले हम लैपटाप या फिर डेस्क टाप कंप्यूटर में चुट्टी कैसे चेक करते हैं ये जानेंगे कि आपकी चुट्टी लग गी है या फिर अभी नहीं लगी या आपको कैसे पता चलेगा तो सिंपली हमने निव टैब में जाना है और इदर टाइप करेंगे वीजा वी एएस से वीजा स्पेस वैलीडिटी वी ए ल आई डी आई टी वाई वैलिडिटी और सिंपली एंटर कर देंगे वीजा वैलीडिटी हिद्वा मुकीम इस पे हमने क्लिक करना है दोस्तों ये layout हमारे पास अरबी में और English में दो language में आता है तो मैंने English को choose किया है अब हम visa validity में आते हैं check using इकामा नंबर या फिर visa नंबर तो अगर हम इकामा नंबर से check करना चाहते हैं अपनी चुटी इधर हम इकामा नंबर type करेंगे ओके जी लेकिन अगर हम visa नंबर से check करना चाहते हैं अपनी चुटी तो हम इसको choose करके इधर visa नंबर type करेंगे तो हम इकामा नंबर से ही check करते हैं और इधर इकामा नमबर टाइप करते हैं जिस बाई ने चुटी जाना है उसका ओके जी और क्रॉस मैच बाई ठीक है जी इधर हम पासपोर्ट नमबर एड़ करेंगे फार अग्जेंपल अगर आपकी चुटी नहीं लगी तो आपके पास कुछ इस तरह अगर आपकी चुटी लग गई है तो आपके पास चेक करेंगे तो इस तरह ग्रीन कलर में एक्टीव लिखा हुआ नजर आ जाएगा आप देख सकते हैं नाम लिखा होगा इदर उस परसन का जिसका आप चेक कर रहे हैं विजा नंबर होगा और इशू डेट होगी जिस दिन से चुटी स्टार्ट है या अगर आपका जो इकामा है वो एक्स्टेंड हो चुका है तो आपकी चुटी एरपोर्ट से ही स्टार्ट होगी लेकिन अगर आपके इकामे की मुदद कम है तो आपकी चुटी उसी दिन से स्टार्ट हो जाएगी जिस दिन आपको जो मुदीर है या जो आपका कफील है वो जवादात की आफिस में आपकी चुटी लगवाने गया था तो उसी दिन से आपकी चुटी स्टार्ट हो जाएगी अब हम चलते हैं सेल फून की तरफ के सेल फून में हम अपनी चुटी को कैसे चेक कर सकते है तरीका बिल्कुल वही है गूगल में हम जाएंगे और इदर टाइप करेंगे वीजा वैलिडिटी और एंटर कर देंगे उसके बाद हिद्मा मुकीम में जाएंगे फर्स्ट आप्शन और इदर से हम लैंग्वेज को इंग्लिश में चूज कर देंगे इस तरह ओके जी इदर वैरिफाई यूजिंग में एराइडी दैंसी नंबर आएगा और साथ में वीजा नंबर तो हम रैजिदैंसी नंबर मीन्स इकामा नंबर ही इदर टाइप करेंगे ओके जी मैचिंग यूजिंग तो इदर हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं ओके लेकिन इदर थोड़ा सा सेल्फोन में इशु आ रहा है के सेल्फोन में हम फिल हाल इस सर्वस को नहीं देख सकते यह कोई सर्वर एरर है शायद इस वैबसाइट का तो इस तरह बिल्कुल वही सेम तरीका है इदर भी हम बहुत ही असानी से हुद आपनी छुटी को चेक कर सकते हैं उमीद है आज की ये वीडियो आपके लिए काफी फाइदे मनसाबित होगी अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक, शेयर और कुमिट करना न भूलिएगा मिलते हैं इंशाला नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टापिक के साथ तब तक के लिए अपना हया रखें अल्ला हाफीज पाकिस्तान जिन्दबाद